नमस्कार, CNEWS BHArat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। हाल ही में हुई सुल्तानपुर में डकैती को लेकर जहां एक तरफ पुलिस की कार्रवाई जारी है तो वहीं दूसरी तरफ इस पर सियासत भी गरमाई हुई है। 5 सितंबर को अपराधी मंगेश यादव के एनकाउंटर के बाद से विपक्ष लगातार योगी सरकार पर जाति देखकर एनकाउंटर करने की बात कहता नजर आ रहा है। अब इस मामले में पुलिस की एक और कार्रवाई को लेकर कल उन्नाव में सुल्तानपुर डकैती कांड में शामिल एक और आरोपी पुलिस मुठभेड़ में मारा गया। मुठभेड़ सोमवार सुबह अचलगंज थाना क्षेत्र के कुलुहा गढ़ा में हुई। आरोपी की पहचान अमेठी निवासी अनुज प्रताप सिंह के रूप में हुई है। जी हां, उस पर 1 लाख का इनाम था। अब इस एनकाउंटर के बाद फिर से सियासी घमासान मचना शुरू हो गया है। वहीं इस पर बोलते हुए उत्तर प्रदेश सरकार के पूर्व मंत्री मोहसिन रज़ा ने समाजवादी पार्टी पर जातिवादी राजनीति का आरोप लगाया है।
सुल्तानपुर डकैती कांड में एसटीएफ लखनऊ ने उन्नाव में एक मुठभेड़ में अनुज प्रताप सिंह नाम के एक अपराधी को मार गिराया। अब इस पर सपा मुखिया श्री अखिलेश यादव जी का कोई ट्वीट नहीं आया, ना कोई रिएक्शन आया। हो सकता है उनकी जाति का नहीं होगा या किसी विशेष समुदाय का नहीं होगा, क्योंकि उनकी तो समाजवाद की परिभाषा यही है, ये तुष्टिकरण और संप्रदायवाद की राजनीति को बढ़ावा देने के लिए वो इस तरह के ट्वीट और रिएक्शन दिया करते हैं। तो इस पर क्यों नहीं आया, ये भी मेरा सवाल है।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS BHArat, हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।